Hello dear students, welcome back to my Studymate Delhi channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet-15 की, जो class -6 के Social Science के बच्चों के लिए शेड्यूल की गई है और जो 26 अगस्त 2021 के लिए शेड्यूल है। तो इसका बच्चों जो उप विषय है वो है विविधता को प्रभावित करने वाले कारक। पिछली वर्कशीट में भी इसी टॉपिक अंतर्गत हम लोगों ने चर्चा किया था। तो आइए इसको अब हम लोग शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहें। तो इसमें बच्चों दिया है लोग नई जगह पर जाकर क्यों बसते हैं, तो ऐसे क्या-क्या कारण हो सकते हैं। तो उसमें आप पहला कारण लिखोगे नौकरी, दूसरा लिखेंगे व्यापार और तीसरा लिखेंगे सुरक्षा। ठीक है, ऐसे तीन महत्वपूर्ण कारण हैं जिसकी वजह से लोग एक से एक जगह से दूसरी जगह पर जाकर बसते हैं। और इसमें आइए बच्चों आगे बढ़ते हैं। गतिविधि करनी है आपको। भारत के लोग विविध तरीकों से नीचे काम करते हैं, कई तरीके दिए हैं और यहाँ उनमें से एक तरीका आपको बताया गया है, मतलब एक तरीका आपको बताया गया है, इसमें से आपको दो तरीके अपने हिसाब से लिखने हैं। इसमें पहला है बच्चों प्रार्थना या इबादत करना। एक तरीका दिया है भक्ति गीत गाना। लोग जब प्रार्थना करते हैं तो भक्ति गीत गाते हैं। तो एक तरीका दिया है आपको, दो तरीका इसमें भरना है। तो आप दूसरे में भर सकते हैं नमाज अदा करना। ठीक है, और तीसरा तरीका आप इसमें भर सकते हैं गुरुद्वारा में प्रार्थना करना। तो यहाँ पर लिखेंगे गुरुद्वारा में प्रार्थना करना। ठीक है, और दूसरा है इसमें शादी करना। तो शादी करने में एक तरीका आपको दे रखा है अदालत के रजिस्टर में दस्तखत करना। तो इसमें दो तरीके आपको और भरने हैं। तो इसमें आप भर सकते हैं मंदिर में शादी करना। तो ऐसे लिखेंगे मंदिर में शादी करना। और एक तरीका और इसमें लिख सकते हैं बारात लेकर शादी करना। तो बारात लेकर शादी करना, ठीक है। और अगला है इसमें विभिन्न प्रकार के कपड़े पहनना। लोग विभिन्न प्रकार के कपड़े पहनते हैं जगह जगह पे। तो इसमें एक तरीका दिया है मणिपुर में औरतों का फ्रैक पहनना। जो मणिपुर की औरतें होती हैं वे फ्रैक पहनती हैं। तो और तरीके आपने देखे होंगे, जैसे कि औरतें साड़ी पहनती हैं। जो उत्तर भारत की अगर बात करेंगे तो यहाँ लिखेंगे उत्तर भारत में साड़ी पहनती हैं, उत्तर भारत में साड़ी पहनती हैं, ठीक है। और इसमें लिख सकते हैं कि पहाड़ी क्षेत्रों में सलवार और कुर्ता, पहाड़ी यानी कि कश्मीर क्षेत्र में सलवार और कुर्ता, ठीक है। तो पहाड़ी क्षेत्र में औरतें क्या पहनती हैं? कश्मीर में आप जाओगे तो वहाँ देखेंगे कि सलवार और कुर्ता पहनती हैं। और इसमें बच्चों आगे है अभिवादन करना, ठीक है। इसमें एक तरीका दे रखा है झारखंड के आदिवासियों का एक दूसरे को जोहार करना, ठीक है। उसमें लोग एक दूसरे का जोहार करते हैं, गले लगाते हैं। तो इसमें भी आप लिख सकते हैं कि पाँव छूकर प्रणाम करना, पाँव छूकर प्रणाम करना, ठीक है। और जो एक तरीका और आप इसमें लिख सकते हैं, हाथ जोड़कर नमस्ते करना, हाथ जोड़कर नमस्ते करना, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये कॉलम पूरा हो जाएगा। और उसके अब आगे है बच्चों चावल पकाना। तो इसमें एक तरीका दिया है मीट या सब्जी डालकर बिरयानी बनाना, ऐसे में भी चावल पक जाता है। और इसमें दो तरीके आप लिख सकते हैं। अब इसमें लिख सकते हैं सब्जी, सब्जी, दाल व मसाले, व मसाले डालकर खिचड़ी बनाना। होता नहीं है जब आदमी खिचड़ी बनाता है तो उसमें सारी चीज़ें जैसे सब्जी, दाल, मसाला सब कुछ डाल के, चावल डाल के बंद कर देता है, तो ऐसे में खिचड़ी बन जाती है। तो इस तरीके से भी चावल पक जाता है। और आप इडली देखे होंगे तो उसमें आप लिखेंगे उबाल कर, उबाल कर या पीस कर, ठीक है, उबाल कर या पीस कर इडली बनाना, इडली बनाना। तो इस तरीके से आप चावल पकाने के तीन तरीके आप इसमें पूरे कर सकते हैं। इसमें बच्चों इसी से आपकी ये जो गतिविधि है ये कंप्लीट होती है। इसमें आगे दिया है बच्चों लोग नौकरी, व्यापार तथा सुरक्षा की तलाश में, हमने ऊपर लिखा था नौकरी, व्यापार, सुरक्षा, इन तीनों की तलाश में क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पर जाकर बसते हैं। नई जगह पर भौगोलिक कारणों से लोगों के रहन सहन में थोड़ा सा बदलाव आ जाता है। भौगोलिक कारण मतलब देखिए कहीं पे पर्वत पठार हैं तो कहीं पे मैदान है, कहीं पे नदियाँ हैं, कहीं पे पठारी भाग है, कहीं पे रेगिस्तान है, मतलब भौगोलिक विविधताएँ हैं और उस वजह से भी उनके रहन सहन में काफ़ी बदलाव आता है। और कुछ चीज़ों में लोग पुराने ढर्रे पर चलते रहते हैं। और इस तरह उनकी भाषा, भोजन, संगीत, धर्म आदि में नए और पुरानों का मिश्रण होता रहता है। अलग अलग क्षेत्रों का विकास देखें तो हमें पता चलेगा कि किस तरह विभिन्न सांस्कृतिक प्रभावों ने वहाँ के जीवन और संस्कृति को आकार देने में योगदान दिया है। इस तरह से कई क्षेत्र अपने विशिष्ट इतिहास के कारण विविधता संपन्न हो जाते हैं। मतलब आप जहाँ भी जाएंगे वहाँ का देखिए पहनावा, बोलचाल, ठीक है, रहने के तरीके, सब में आपको अन मतलब विविधताएं दिखाई देंगी, अलग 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 ज़रूर दिखाई देंगे। आप दक्षिण भारत में जाओगे तो वहाँ आप देखोगे कि लोग धोती पहनेंगे, ठीक है, सूती कपड़े पहनेंगे, धोती, औरतें भी धोती पहनती हैं ज़्यादातर, चंदन लगाएंगी। और उत्तर भारत में आप देखोगे कि औरतें साड़ी पहनती हैं, कुर्ता पहनती हैं, तमाम चीज़ें हैं। तो जहाँ भी आप जाएंगे तो भौगोलिक परिस्थिति के अनुसार वहाँ की आप देखेंगे हर तरीके भाषा, भोजन, संगीत, धर्म, सब कुछ में आपको अलग अलग चीज़ें दिखेंगी। तो ये था बच्चों विविधता की समझ। और ये वीडियो यहीं पे कंप्लीट होती है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और इसी के साथ एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.